आर्ति का जो घर में आग लगा है तो इसमें कितना सच चाहिए है। उसमें 100% सच चाहिए है क्योंकि वो बहुत अच्छा नेतर की नहीं है। कुछ उल्टा उल्टा बोलते रहती है इस तर से तब गौंबला ने आग लगा दिके। मतलब पूरह गौंबला आग लगाया है। जी और मतलब उन पे केशुस हुआ है की नहीं जो लोग आग लगाया है। नहीं तो नहीं हुआ है और जो लोग क ड़ते नहीं हैं आग दालोग्यों को आऊठी। मतलब वो लोग डरते नहीं है जो लोग आग लगाए है तो वो लोग डरते नहीं है कि आरती केस कर देगी या कुछ भी कर देगी तो इनसे डरते नहीं है नहीं नहीं डरते नहीं बिल्कुल नहीं डरते हैं आप उनका आरती का परोशी है आप मतलब आरती का घर और आपका घर नज्दिक में ही है कहा जा रहा है मेडम कि रतनेश जी आग लगवा दिया है इसमें कितना सचाई है मुझ्ट लगवा वही बात है रतनेश जी का नाम बदनाम किया रहा है तो रतनेश जी नहीं लगाया नहीं ही आग नहीं लगवाया है और मैड़म बोल रही है कि पुरा गरामीन आग लगवाए है ना कि रतनेश जी आग लगवाये हैं रतनेश जी इस में कोई हाथ नहीं है मतलब आर्थी की दुवारा जूट मुट का बदनाम किया जा रहा है रतनेश जी को देख सकते हैं मेडम वीडियो कॉल पे है जो कि आर्ती का घर का परोसी है आर्ती का घर और इनका घर मेडम का घर साइड में ही है यही बात है ना मतलब आर्ती का घर आपका घर कितना घर के बाद आपका घर है मतलब हुआ परोसी हुआ आप जाते हैं आर्ती का घर जाते हैं आप मतलब आरती के पास कोई ही गरामिन नहीं जाता है कहीं ने कहीं आरती गलत है इसलिए नहीं जाते हैं आप लोग मतलब अपने माता पीता को जैल में बंद करवा के अराम से रह रही है माजा ले रही है तुमान के चलिए साधी कर ली तो माजा तो लेवेन करेगी आप दूक लोग बोलते हैं जानिया कि मना ली है उसका वीडियो बहुत लोग बनाते हैं तो अगर साधी की है तो साधी की है तो मने भीकरेगी नगे तो वही ना बात है कि मतलब साधी की है तो स्वाग रात तो मने भी करेगी इस पर आप क्या कहना चाहते हैं अब देखिए देखिए आप सुनिए सुनिए आप भी एक महिला है तो आप थोरी बता दीजिए का किसी को हम आज स्वाग रात मनाये हैं अब बिल्कुल यह यह बात बताने वाली चीज है जो चीज आरती बोली है अब बताने वाली ने को ही एक दिन से भी होता है वही नहीं स्वाग परता है